Hello friends, welcome to ixamBee. I am Sushil Ragde, ex manager Reserve Bank of India. और आज ही न्यूज़पेपर में ये खबर आई है 27 फरवरी को कि, अ, PayTM Bank के जो आपको पता है जो फाउंडर हैं विजय शेखर शर्मा, इन्होंने बोर्ड से स्टेप डाउन कर लिया। यानी कि वो बोर्ड मेंबर, आपको पता है बोर्ड यानी कि किसी भी ऑर्गेनाइजेशन का बोर्ड होता है उस वो ऑर्गेनाइजेशन को रन करता है। जैसे RBI का बोर्ड है, SEBI का बोर्ड है या एसबीआई का बोर्ड है। तो उन्होंने डिसाइड किया है कि अभी वो स्टेप डाउन करेंगे। एक्चुअली इसमें इनका ही फ़ायदा है क्योंकि ये बैंक में काफ़ी सारे शेयर्स हैं इनके, हज़ारों करोड़ के शेयर्स इनके हैं। और आपको पता है अगर ये बैंक आगे चलेगा तो ही इनको फ़ायदा होगा, ठीक है। तो इसीलिए अब आप देखो कि पिछले 5-6 दिन में मैं आपको शेयर प्राइस का मूवमेंट भी बताऊंगा यहाँ पर कि किस तरीके से ये फ़ायदा हुआ है। और ये जो सारा जो हुआ है वो RBI के वजह से हुआ है, इसलिए RBI की पावर आपको अभी लोगों को पता चलती है कि यार कितना पावर होता है। RBI एक डायरेक्शन इशू कर देता है, वहाँ के कंपनी के मार्केट कैप में हज़ारों, अ, करोड़ का मतलब मार्केट कैप ऊपर नीचे होता है। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताऊंगा, कुछ लोगों को लगा होगा कि यार हमें यहाँ पे मैंने आईसीआईसीआई बैंक का नाम क्यों लिया है, एस बैंक का नाम क्यों लिया, आईडीबीआई का क्यों, क्योंकि ये जो बैंक्स है ये बैंक्स को RBI ने, सरकार ने यहाँ पे बचाया हुआ है। और अभी देखो जैसे बहुत सारे लोग ना पब्लिक सेक्टर को कुछ कहते हैं, बैंकर्स को कहते हैं, लेकिन फाइनली ये सारा जो है, फाइनली अगर कोई भी प्राइवेट सेक्टर अगर प्रॉब्लम में आता है तो उसको कौन सेव करता है? Former IAS officers and PSU bankers अभी इसको सेव करेंगे, उनको अभी बोर्ड में इंडक्ट कर लिया है, ठीक है। तो चलो ये देखते हैं आगे, इसको मैं डिटेल में डिस्कस करूंगा, बहुत इंपॉर्टेंट है अगर आपको RBI की पावर जाननी है, बैंकिंग सेक्टर में क्या हो रहा है, इसका यूज़ आपको इंटरव्यू में कैसे करना है, ये सारे का आपको यहाँ पे बहुत फायदा होगा। अभी वीडियो स्टार्ट करने से पहले काफ़ी सारी इंक्वायरी इस बैच के बारे में आ रही है, क्योंकि यहाँ पर एक हमने अलग चीज़ की है। यहाँ पर क्वांट जो है वो मैं बढ़ाने वाला हूँ और ईएसआई के कुछ टॉपिक से कुछ पार्ट सीपी सर यहाँ पे बढ़ाने वाले हैं। 1 तारीख से बैच चालू होने वाला है और अभी इस पे हमारा 50% डिस्काउंट भी है। अभी आप यहाँ पे हमारे सिलेक्शंस भी देख सकते हैं। अगर आपको कॉल, अ, कुछ इसके बारे में इन्फॉर्मेशन चाहिए तो मैंने जो नंबर दिया उस पर आप ये कॉल कर सकते हैं। चलिए अभी आते हैं जो मैंने आईसीआईसीआई की बात की, उस टाइम पे मुझे याद है मैं इंजीनियरिंग कॉलेज में था, 2003 की बात है। और उसमें, अ, उस टाइम पे ना हम ऐसे ही, अ, रूम पे बैठे थे, हम फ्लैट में रहते थे और अचानक से फ़ोन आ गया, I think रात को 8-9 बजे के आसपास आया होगा कि आईसीआईसीआई बैंक डूब गया, ऐसा न्यूज़ आ गया। तो सारे लोग पुणे में, मैं उस टाइम पुणे में था, पूरे पुणे में जितने सारे एटीएम से वहाँ पे पूरी लाइन लगी थी पैसे निकालने के लिए। और कुछ न्यूज़ आया था, अ, गुजरात से कुछ न्यूज़ आया था कि आईसीआईसीआई बैंक ने I think Reliance को या किसी एक प्रोजेक्ट को फंडिंग किया हुआ है और वो, वो प्रोजेक्ट डूब गया और वहाँ पे हज़ारों करोड़ का उनको लॉस हो गया। तो उसकी वजह से उसको कहते हैं रन, रन, रन ऑन, मतलब क्या होता है, क्यू लग गई पूरे, स्पेसिफिकली महाराष्ट्र में, गुजरात में क्यू लगी थी। और उस टाइम पे RBI ने एश्योरिटी दिया, RBI ने, मुझे, मुझे याद है उस टाइम पे I think Shyamala Gopinath Usha Thorat उस टाइम पे डिप्टी गवर्नर थी RBI ने, उन्होंने सुबह सुबह प्रेस मीट किया अर्ली मॉर्निंग और कह दिया कि RBI के सारे वॉल्ट्स आईसीआईसीआई बैंक के लिए ओपन है, जितना चाहिए उतना पैसा लेके जाइए। तो आपको, क्योंकि रन ऑन का मतलब क्या होता है कि बैंक के पास पैसे नहीं, वो पे नहीं कर सकते, तो RBI ने कहा कि ये सारा ओपन है आईसीआईसीआई बैंक के लिए, जितना चाहिए लेके जाइए। तब कुछ दिन के बाद ये पब्लिक शांत हो गई। ये बहुत पुराना है, मतलब आप देखो इसको 20 साल हो गए, किसी को पता भी नहीं होगा। और अभी अभी रिसेंटली मैंने एक वीडियो बनाया था, आपको पता है यस बैंक भी डूबने को आया था, उसको एसबीआई ने 50,000 करोड़ का लिक्विडिटी सपोर्ट दिया। और ये जो दोनों सर है, ये वीडियो आप देख लीजिए, दोनों एसबीआई के एम्प्लॉयज़ हैं, इन्होंने डीएमडी लेवल के, इन्होंने ये तो प्राइवेट बैंक्स है, यस बैंक और I, IDBI bank, इनको बचाया है। यानी कि फाइनली देखो बहुत क्रिटिसिज्म होता है पब्लिक सेक्टर को, आईएएस ऑफिसर्स को, ब्यूरोक्रेसी को, लेकिन फाइनली अभी भी पेटीएम जब डूबने को आया तो क्या किया है, जो Ex.Bankers है, Ex.IAS Officer है, उनको ही बुलाया हुआ है। किसको बुलाया मैं यहाँ पे दिखाता हूँ आपको। तो ये देखो, ये तो स्टेप डाउन करने वाले हैं, आगे पेटीएम का कुछ होने नहीं वाला है, क्योंकि होने नहीं वाला मतलब बैड नहीं होने वाला, अच्छा ही होगा, क्योंकि बहुत सारे लोगों को यहाँ पे पैसा इन्वॉल्व है। एक पेटीएम ने अच्छा इकोसिस्टम बनाया है, पायोनियर है, इसके बेसिस पे आपको पता है भारत पे बहुत सारा जो फिनटेक इकोसिस्टम जो खड़ा है वो इसी के एग्जाम्पल से हुआ है। तो अभी देखो यहाँ पे कौन-कौन आया है। Former Central Bank of India chairman and managing director Srinivasan Sridhar, retired Indian administrative IAS officer Debendra Nath Sarangi, former Bank of Baroda executive director Ashok Kumar Garg and retired IAS Rajni Sekhri Sibal. ठीक, देखो दो आईएएस ऑफिसर और दो Ex.Banker आए हुए हैं। अभी ये PayTM Bank का बोर्ड पे आएंगे तो डिसीजन मेकिंग में काफ़ी सारा हेल्प होगा। और आपको पता है ये है एम दामोदरन, आईएएस ऑफिसर थे, SEBI के काफ़ी टाइम चेयरमैन थे। मैं जब कॉलेज में था तो यही चेयरमैन थे और बहुत पावरफुल थे। इन्होंने SEBI को, हम जो कहते हैं ना, रिवैम्प किया था। SEBI पहले लोगों को पता भी नहीं था कि यार क्या बॉडी है, लेकिन इनके बाद काफ़ी लाइन में, लाइमलाइट में आने लगा और इन्होंने SEBI की जो पावर्स है वो दिखाना स्टार्ट कर दिया। ठीक है, अभी देखो कुछ दिन से अच्छा एक्शन हो रहा है, तो पिछले 5 दिन में काफ़ी अच्छा यहाँ पर 10-15% का इंक्रीज हुआ है। और अगर आप स्टार्टिंग से देखेंगे, स्टार्टिंग से तो आईपीओ का प्राइस था वो 2050 था, उसके हिसाब से नियर अबाउट ये 80% डाउन हो गया अभी। ठीक है, 80% आईपीओ के प्राइस से हुआ है, लेकिन मुझे लगता है आगे इसका जो फ्यूचर है वो अच्छा यहाँ पर। आ, ये अलग-अलग न्यूज़पेपर से मैंने, अ, न्यूज़पेपर कटिंग है, आप पढ़ सकते हैं। और कुछ दिन पहले ना से, अ, ये पेटीएम ने ही एक एडवाइजरी कमेटी थी, उसके चेयरमैन एम दामोदरन जो SEBI के चीफ रह चुके हैं, वो आईएएस ऑफिसर भी थे, इन्होंने पूरा इसको संभाला था। और यहाँ पे अगर आप देखेंगे RBI के वेबसाइट पे जाए-, जाएंगे तो इसके बारे में एफएक्यूज दिए हैं, फ्रीक्वेंटली आस्क्ड क्वेश्चन। अगर आपका कुछ PayTM Bank में पैसा है, जैसे for example I have a saving और current account with PayTM Bank Can I continue to withdraw my money from its account after fifteenth March 2024? Can I continue to use my debit card issuance by PayTM Bank? ठीक है, तो यहाँ पे दिया yes you can continue to use withdraw और transfer your funds from the your account up to the available balance in your account. इस तरीके से ना काफ़ी ये तीस चालीस क्वेश्चंस है, तो आप इस एक बार इसको गो थ्रू कीजिए। तो इसका जो लिंक है मैं कमेंट सेक्शन में डाल देता हूँ। मेरा जो यूट्यूब चैनल है, मेरा जो Telegram चैनल है, उसमें भी ये मैं लिंक डालता हूँ, आपको ये पढ़ लेना। इससे आपको पता चलेगा कि बैंक है पूरे इंडिया में जितने सारे बैंक्स के, उसकी एक एक एक्टिविटी को मॉनिटर करना, अगर कुछ उस पर प्रॉब्लम लगता है तो उसको एक्शन देना। और आज ही एसबीआई को भी फाइन किया है, एसबीआई को भी फाइन किया है, उसका मैं वीडियो बनाऊंगा कि क्यों फाइन किया है। ऐसा नहीं है कि कोई भी मतलब एसबीआई है या कोई बड़ा बैंक है वो RBI के इससे नहीं छूट सकता है, ठीक है। अगर आप RBI के डायरेक्शन फॉलो नहीं करेंगे तो आपको पेनल्टी लेनी ही पड़ेगी, ठीक है। और अभी देखो बहुत सारे यहाँ पे वीडियोस हमारे रिसेंट टाइम में हम SEBI के बारे में, RBI के बारे में बनाए हैं, आप प्लीज़ गो थ्रू कीजिए। ये कौन का वीडियो है, बहुत इंटरेस्टिंग वीडियो है, आपने देखा है तो मुझे बताइए कि क्या आपको अच्छा लगा, अगर नहीं देखा है तो आप यहाँ आके देख सकते हैं, ठीक है। और मैंने पिछले वीडियो में मैं कंटिन्यूसली बोल रहा हूँ आपको RBI का जो मंथली बुलेटिन है वो पढ़ना है, अगर वो नहीं है तो कम से कम ये MCIR monetary and credit information review ये आपको डेफिनेटली यहाँ पर पढ़ना है। सिर्फ चार पेज का यहाँ पे रिपोर्ट है, बहुत अच्छी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलेगी। और इस टाइप के अगर आपको वीडियो और चाहिए जो रिसेंट डेवलपमेंट हो रहा है तो मैं आपको काफ़ी अच्छा यहाँ पर कनेक्शन करके मेरा जो प्रीवियस एक्सपीरियंस है वो भी वहाँ पे डाल के आपको बताऊंगा, क्योंकि ये मुझे पता है ऐसे ऐसे बैंक का किसी को पता नहीं होगा। बीस साल पहले ये हुआ था, अभी न्यूज़पेपर में किसी को नहीं पता है, लेकिन मैंने उस टाइम पर वो ऑब्जर्व भी किया था, मैंने उसको एक्चुअल हम वहाँ पे गए थे एटीएम में, तो इसलिए मुझे याद था। तो इसलिए मैंने बताया कि देखो फाइनली क्या है, गवर्नमेंट या पब्लिक सेक्टर है वही ये जो सारा अगर कुछ मिसहैप होता है तो उसको बचाने का वही ट्राई करता है। So thank you and all the best for your studies and upcoming examinations.